नमस्कार दोस्तों एक बार फिर्ट से आपका स्वागत है with new automobile concepts आज हम बात करने वाले हैं valve timing system के बारे में valve timing system वो system है जो की opening and closing of walls को regulate करता है हमने पिछले वीडियोज में जाना था कि camshaft का काम होता है intake valve और exhaust valve को खोलना और बंद करना लेकिन camshaft अकेले काम नहीं करती camshaft एक बड़ी machine री एक बड़े system का हिस्सा है जिसमें camshaft, crank shaft और timing chain आते हैं जब भी गाड़ी को तेज या धी में चलने की जरुवत महसूस होती है जैसा कि driver input करता है तो signals camshaft और crank shaft के बीच में communicate होते हैं और यह पूरा process communicate होता है timing chain की मदद से तो गाड़ी को जैसी भी condition में चलना हो तेज, धीमे, जादा pick-up, कम pick-up, more power, less power किसी भी condition में यह पूरा system उसको regulate करता है Crankshaft और camshaft के बीच का communication यह timing chain भली भादी कर पाती है और इस पूरे system के हिसाब से गाड़ी को additional fuel मिलता है through the intake valve या फिल की supply कम कर दी जाती है through the intake valve similarly इस system के आधार पे ही exhaust valve जादा या कम खुलता है तो हम समझ सकते हैं कि अगर गाड़ी तेज़ चलती है power और torque की जादा requirement है जादा even की खपत obviously होगी intake valve जादा खुलेगा and obviously similarly exhaust valve भी जादा खुलेगा आज के इस वीडियो में valve timing system के बारे में इतना ही I hope camshaft, crankshaft और timing chain आपको इदम clear हो चुके होंगे तो दोस्तों अपना वक्त देने के लिए शुक्रिया जुड़ रहिए हमारे साथ इसी तरह से by subscribing to this channel अगर आपको लगता है ये वीडियो किसी और के भी काम आ सकता है तो इस वीडियो को अपने friends के साथ भी share कीजिए सीखते रहिए, सिखाते रहिए take care and jahin